जेएनयू जो पंचमक्कारों का गढ़ है और जहां महिलाओं का शोषण प्रगतिशीलता है, जहां महिलाओं का यौन शोषण प्रगतिशीलता के दायरे में आता है। अगर आपने कह दिया कि ये शोषण है तो कहेंगे ये महिला विरोधी है और ये पंचमक्कारों की थ्योरी है। अब आपको जेएनयू का मैं बताता हूं कि जेएनयू में हुआ क्या। ये पूरा बवाल मचा हुआ जेएनयू में। ये आपको यौन उत्पीड़न पर परामर्श सत्र में भाग लेने के लिए जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय ने एक circular निकाला था। अब इस circular पर विवाद हो रहा है, इसके चयन को लेकर विवाद है और इसमें कहा गया कि, कि जो पीठासीन अधिकारी ने कहा सब अपने दृष्टिकोण रखिए और निमंत्रण में एक पंक्ति है जिसमें लिखा है लड़कियों से यह उम्मीद की जाती है कि उन्हें यह पता होना चाहिए कि अपने और अपने पुरुष मित्रों के बीच दायरा कैसे तय करना है। अभी रूस के राष्ट्रपति पुतिन ने कहा कि महिला महिला है, पुरुष पुरुष है, समानता नहीं हो सकती, प्रकृति ने दोनों को अलग बनाया है। लेकिन जब जेएनयू में जो, जो कमेटी है उसने कहा कि महिलाओं को यह पता होना चाहिए कि पुरुष मित्रों के साथ कैसे दायरा तय करें, मित्रता का हो जो भी हो, इसमें क्या बुरा किया, लेकिन कहा गया ये महिला विरोधी बयान है। ये कहा गया ये महिला विरोधी बयान है और इसको लेकर वहां प्रदर्शन चल रहे हैं। कई संगठन हैं, ये सब कम्युनिस्ट संगठन है और इन सब ने जो है वो कहा कि ये जो मामला है महिलाओं के, के अधिकार को सीमित करता है और ये कह रहे हैं कि ये पीड़िता को शर्मसार करने की बू आती है। और इस पर 17 जनवरी को यौन उत्पीड़न विषय पर परामर्श सत्र का आयोजन होगा, जिसमें हर महीने सत्र का आयोजन किया जाएगा। इसमें पीठासीन अधिकारी ने कहा कि हमारे पास जो मामले आते हैं उनमें से कई ऐसे होते हैं जहां पुरुष और महिला करीबी दोस्त होते हैं। ऐसे में अगर महिला को उसे जिस तरह से स्पर्श किया जा रहा है वह सही नहीं लग रहा है तो उसे ना कहना चाहिए या बात अपने मन में नहीं रखनी चाहिए। लोग दोस्त बनाने के बाद संबंध बनाते हैं, यदि उन्हें स्पर्श पसंद नहीं आ रहा हो तो स्पष्ट कहें। इसमें क्या गलत कहा? कोई भी महिला को अगर यौन उत्पीड़न से बचाने के लिए अगर एक सलाह दिया जा रहा है क्या गलत? लेकिन कम्युनिस्ट तो यौन उत्पीड़क हैं, पूरा कम्युनिस्ट समाज यौन उत्पीड़क है, पूरा पंचमक्कार समाज यौन उत्पीड़क है और उसे लगा इससे तो लड़कियां सचेत हो जाएगी तो उसको महिला विरोधी कहना शुरू कर दिया, महिला विरोधी कहना शुरू कर दिया। और आपको ये आपको जो है जेएनयू में हंगामा हो रहा है, कस के हंगामा हो रहा है और इस हंगामे की तो आप जानते हैं कि कोई सीमा नहीं है, ये लगातार हंगामा करते ही रहते हैं। और उन्होंने कहा कि पुरुष यौन उत्पीड़न के परिणाम के बारे में परिचित नहीं होते हैं। इस परामर्श सत्र में उन्हें बताया जाएगा कि यदि वे मना करने के बाद भी किसी को असहज कर रहे हैं या अनुपयुक्त ढंग से स्पर्श कर रहे हैं तो क्या परिणाम हो सकते हैं, यानी आप कानून की किस किस धारा में आ सकते हैं। और आलोचना के उन्होंने कहा कि सभी चीजों को आपको नजरिया रखने का अधिकार है। और ये जो है इस पर महिला आयोग भी कूद पड़ा है और इसको कहा ये महिला द्वेषी परिपत्र है। महिला द्वेषी परिपत्र है कि सारे उपदेश लड़कियों को क्यों होते हैं, क्योंकि शोषण उन्हीं का हो जाता है, क्योंकि ईश्वर ने गर्भ उनको दिया है, संकट उनका, भविष्य में संकट का सामना उनको करना पड़ेगा। इसलिए अगर एक पत्र के जरिए समझा रही है प्रशासन कि आपको पुरुषों से कैसे संबंध रखने हैं, ये आपको तय करने हैं, आप देखेंगे इसमें क्या गलत कहा जा रहा है। लेकिन महिला आयोग को तो बिंदी और ये फैशनेबल चीज करने से ही फुर्सत नहीं है। जहां पे महिलाओं का शोषण राजस्थान में चल रहा है, दलित महिलाओं का कांग्रेस सरकार में सूझता तो है नहीं इनको। तो ये जेएनयू में एक हंगामा हो गया है। हंगामा यूं क्योंकि समिति ने कहा है कि आप अपने पुरुष मित्रों के साथ कैसे संबंध बनाएंगे उस दायरे को आप स्वयं तय कीजिए। जो कहा गया दायरा तय करने के लिए इसलिए हो गया क्योंकि दायरा टूटने चाहिए और फिर पंचमक्कार समाज यौन उत्पीड़क तो रहा ही है। आपको तो मीटू में देखिए कितने पंचमक्कार ही तो गिरे थे, जिस विनोद दुआ के लिए आंसू बहा रहे थे सब राइट वाले, वो तो मीटू में फंसा था ना, लेकिन वहां जहां वो मीटू में आया सारा पंचमक्कारों ने मैटर को ढक दिया। तो पूरा जो कम्युनिस्ट आंदोलन है वो महिला शोषक आंदोलन है। और जेएनयू में ये फिर से एक बार प्रकट हुआ कि ये महिलाओं के उत्पीड़क है। कम्युनिस्ट पूरा मार्क्सिस्ट सिस्टम महिला उत्पीड़क है। कहानी कम्युनिस्टों की मैं, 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 मैंने दिया है कि दास कैपिटल लिखते लिखते मार्क्स, कार्ल मार्क्स अपनी नौकरानी का यौन शोषण कर रहा, जो बड़ी मिर्ची लग गई। किसी पत्रिका ने लिखा ये क्यों लिखा गया है, मैंने कहा यूं लिखा गया कि सर्वहारा की बात करने वाला अपने घर की सर्वहारा का शोषण कर रहा, यूं लिखा गया। और ना सिर्फ शोषण कर रहा था, उससे उसको पुत्र पैदा हुआ और मां और पुत्र को दूर कर दिया उसने, दोनों मिल ना सके। इनके, इनका जो ये जो पंचमक्कार हैं, इसमें सारी बिरादरी ले लीजिए आप, इनके तो जड़ में ही उत्पीड़न है, शोषण है, यौन शोषण है। तो ये मानवता को तो संसार करने वाले लोग हैं, ये कहाँ सम्मान करेंगे।